The ranveer show clips में स्वागत है आपका। बस देखते रहो और सीखते रहो।
रणवीर, जब भी हम अघोर की बात करते हैं ना, तब हमें खोपड़ियाँ दिखती है, हमें खप्पर दिखते हैं, हमें रक्त दिखता है, we, we see blood only, हमें बलि दिखती है। बट बहुत सारे लोगों को पता नहीं है कि बलि प्रथा के पीछे का वास्तव अर्थ क्या है, वास्तव में बलि प्रथा क्या है। जब कोई aghori वास्तव में बलि देता है, किसी प्राणी की देह हो या फिर नर बलि की बात आती हो, अपने प्राणवायु को उस प्राणी के अंदर इम्प्लांट कर देता है aghori. वो जो जीव रहता है उसके प्राण को मुक्त कर दिया जाता है सदगति के लिए, you know, मोक्ष के लिए, लिबरेशन के लिए, आप जो भी उसका टर्म यूज़ करें। अपने प्राणवायु को उसके अंदर, उसके प्राणी के शरीर में डालकर, पशु के शरीर में डालकर फिर पशु बलि दिया जाता है। और फिर जब उस पशु का खप्पर, उसका कपाल, उसका स्कल एक पात्र में रखकर, एक थाली में रखकर साधक के पास वापस लाया जाता है और उसमें जो रक्त रहता है उसी रक्त का तिलक जब aghori के ऊपर किया जाए तब उसके प्राण उनके अंदर वापस आते हैं। तो बलि प्रथा इज़ एक्चुअली, आप जब उसको अच्छी तरीके से ये पढ़ो, आप उसका अध्ययन करो, aghori से बात करो, तब आपको पता चलता है कि आपके ही प्राण पशु के अंदर डालने की बात है, ना, ना कि किसी ऐसे पशु को काटने की बात जो सिर्फ और सिर्फ आपके मतलब आहार के तौर पर आप उसे ले या फिर माँ को प्रसन्न करने के लिए आप उनकी बलि दें। इट इज़ लाइक पॉसिबल ही नहीं था रणवीर कि मैं यहाँ पे आज इस शो में आ पाऊँ, क्योंकि मेरी, अ, जो बैक है उसमें फिफ्थ, मतलब मुझे स्लिप डिस्क का प्रॉब्लम है, तो इतनी गंदी हालत थी मेरी। साधना के शुरू होने के समय ही मुझे इतना ख़राब पेन शुरू हुआ जिसकी मैं कोई बयां नहीं कर सकता शब्दों में। मैं ना तो बैठ पा रहा था, ना मैं सो पा रहा था, ना मैं करवट बदल पा रहा था, मैं कुछ नहीं कर पा रहा था इन शॉर्ट। फिर भी मैंने सोचा कि नहीं, मैं किसी भी हालत में साधना तो ख़त्म करूँगा ही करूँगा, क्योंकि जब आप साधना करते हैं ना, लोग यही सोचते हैं कि मुझे क्यों हो रहा है ये ये चीज़ें, मैं तो साधना करता हूँ, मुझे तो कोई प्रॉब्लम आनी ही नहीं चाहिए। प्रॉब्लम उन्हीं ही आती है जब आप साधना करते हैं, क्योंकि साधना के दौरान ही ईश्वर, देवता आपकी परीक्षा लेते हैं। और अगर उस परीक्षा के दौरान भी आपकी जो फेथ है, आपकी जो आस्था है, अगर वो टिकी रही वहाँ पे, तो आपको उसका फल मिलता है बाद में। या फिर ये भी कह सकते हैं कि आपके जो पिछले जन्म के कर्म हैं उसको जलाने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए भी कुछ-कुछ पीड़ाएं आपको दी जाती है।
जैसे कि om swami को चार महीने तक उनको शाबर मंत्र का ये सारी चीज़ें करने के बावजूद भी उन्होंने बहुत भूखे रहे थे, उनको खाना नहीं मिलता था। उन्होंने एक बार माँ से पूछा, जगत जननी से, आदि पराशक्ति से, कि माँ ऐसा क्यों कि मैंने तो शाबर मंत्र किया था, पूरी ज़िंदगी मुझे अच्छा खाना मिला, फिर भी वो चार महीने मुझे इतने कष्ट क्यों सहने पड़े? तब माँ ने उनको कहा था कि मेरे पास दो विकल्प थे, आइदर मैं आपको चार महीने में इतने कष्ट दे दूँ कि बाद में जाकर आपको मैं दर्शन दे पाऊँ, या फिर पूरी ज़िंदगी में धीरे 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 जाकर आपको इतने कष्ट दूँ कि आखिर मैं आपको दर्शन दे पाऊँ जीवन की अंतिम अवस्था में। तो मैंने, माँ ने कहा कि मैंने यही पसंद किया कि मैं आपको चार महीने में एक साथ इतने कष्ट दे दूँ, क्योंकि om swami को हॉस्पिटलाइज करना पड़ा था, उनको बिच्छू ने काट लिया था और ऑलमोस्ट मृतपाई हो चुके थे, मरने की कगार पे आ चुके थे, इतना उन्होंने दर्द सहा था उन चार महीने के, के दौरान। तो यही चीज़ मेरे साथ उस टाइम पे हुई और I was thinking to message Shrutesh कि मैं शायद हमें पोस्टपोन करना होगा हमारा शूट, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि मैं ट्रैवल कर पाऊँगा इस सिचुएशन के अंदर। और पता नहीं क्यों तीन दिन बीते, तीन या चार दिन बीते होंगे, और धीरे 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 मेरा दर्द ख़त्म होता गया। मैं भगवान से सिर्फ इतनी ही प्रार्थना कर रहा था रणवीर कि मुझे ईश्वर के काम के लिए जाना है और भगवान मुझे इतनी शक्ति देना कि मैं ट्रैवल कर पाऊँ। मेरा दर्द कम करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे मेरी पीड़ा को छीन लेने की ज़रूरत नहीं है आपको, बस मुझे इतनी शक्ति देना कि मैं ट्रैवल करके वहाँ तक जाके आराम से मेरा जो एपिसोड शूटिंग वगैरह है मैं ख़त्म करके वापस आ, आ पाऊँ, बस मुझे और कुछ नहीं चाहिए। कट टू चौथे या पाँचवें दिन पे सारी चीज़ें ख़त्म हो चुकी थी। डॉक्टर ने एक पॉइंट पे आके कह दिया कि ये पॉसिबल ही नहीं है कि आपको इतनी जल्दी लोग एक महीने तक नहीं बैठ खड़े हो पाते, बैठना तो दूर की बात है, लोग खड़े तक नहीं हो पाते एक महीने तक। लेकिन यही चीज़ जब आप डिवाइन रेल्म की बात करते हैं ना, जब डिवाइन एंटिटी अगर आपकी ज़िंदगी में कुछ करना चाहती है, आपके थ्रू कुछ कराना चाहती है, तो ये होके ही रहेगा, कोई नहीं रोक पाएगा। ऐसे ही ये चीज़ हुई। मुझे सबसे पहली बार श्रुतेश का फ़ोन आया। मेरी उस टाइम पे साधना गुरु साधना चल रही थी, स्वामी जी की मैं साधना कर रहा था। और जैसे ही एटीन्थ को, मतलब दूसरा दिन था और नवरात्रि का पहला दिन था, मेरी साधना शुरू हुई सेवनटीन्थ को। एटीन्थ को मेरे एजेंट का फ़ोन आया, साहिल शर्मा का, और एटीन्थ को मुझे बोला गया, साहिल ने मुझे बात करी कि परख एक शो की ऑफ़र आई है, आप करना चाहते हो? तो मैंने कहा, उस टाइम पे बजे थे रात के बारह बजकर पाँच मिनट, मेरी साधना ख़त्म होने के एग्जैक्ट पाँच मिनट के बाद मुझे ये फ़ोन आता है। और फिर उन्नीस को श्रुतेश का मुझे फ़ोन आया दोपहर को, जो मैं अनफॉर्चुनेटली उठा नहीं पाया था। फिर शाम को उनके साथ बात हुई, तो वो भी नवरात्रि का पहला दिन था जब मेरी साधना चल रही थी। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं रणवीर जो आपकी समझ से बाहर होती है। आपको ये लगता है कि मेरी साधना के दौरान मुझे क्यों इतनी तकलीफ़ आ रही है, क्यों इतना अनकम्फर्ट मुझे फ़ील हो रहा है। मैंने जब अपनी ज़िंदगी में पहली एक कठोर साधना की थी वो 2015 में की थी, और उस नवरात्रि की 9 दिन की साधना थी। उस साधना में भी मैं फ्रूट्स के ऊपर था और कॉलेज कर रहा था, इंजीनियरिंग मेरा चालू था, इलेक्ट्रिकल, मैं बड़ौदा में था। और वडोदरा में सुबह मेरी कॉलेज थी और शाम को I was doing like performing arts में कर रहा था। तो 6 से लेकर 11 बजे तक मेरा ड्रामा चलता था पूरा, थिएटर। तो थिएटर से वापस आके 12 बजे के बाद मैं साधना करता था और मुझे सिर्फ सोने के लिए 2 या 3 घंटे ही मिलते थे। वो साधना ख़त्म होने के बाद मैं इतना गंदा बीमार पड़ा, मेरी स्पाइन टूट गई और मुझे मतलब मेरा सर्जरी आई, मेरा ऑपरेशन आया फिफ्थ मतलब उसमें स्पाइन में। और उसके बाद मेरी राइटिंग जर्नी शुरू हुई। पूरी दिशा ही बदल गई, पूरा डायरेक्शन ही चेंज हो गया। तो ये काफ़ी बार होता है कि जब आपको ज़िंदगी में बड़ी समस्या आपकी ज़िंदगी में आए साधना के दौरान या फिर साधना के बाद, तब आपको ये समझना चाहिए कि आपके ज़िंदगी में बहुत बड़ा बदलाव भी आने वाला है। मेरी ज़िंदगी में काफ़ी बार ऐसी चीज़ें हुई। तो देर आर मैनी थिंग्स कि आपको समझ में नहीं आएगी, लेकिन तब आपको इतनी सिर्फ चीज़ें दिमाग में रखनी है कि कुछ अच्छा होने वाला है बहुत जल्द, कुछ बदलने वाला है, कुछ इतना बड़ा परिवर्तन आने आने वाला है ज़िंदगी में जिसकी हमने कभी कल्पना नहीं की थी।
अगर आपको ये क्लिप अच्छा लगा तो ऐसे ही हजार क्लिप्स अपलोड किए गए हैं इस चैनल पर, बस देखते जाओ और सीखते जाओ।